Welcome back in another lecture of polity. For latest update, you can follow us on our Telegram channel और on our website that is www.aroraias.com. और अगर आप पीजीबी बैच ज्वाइन करना चाहते हैं या फिर आपकी कोई क्वेरी है तो आप पे नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और इन बुक्स को परचेज करने के लिए you can check it on Flipkart and Amazon. So continue करते हैं हमारा चैप्टर पार्लियामेंट। आज का टॉपिक है हमारा multi functional role of parliament, कि पार्लियामेंट के कितने कितने रोल्स हैं, कि किन किन कामों में जो पार्लियामेंट है वो हेल्प करती है, कौन सी कौन सी पावर है पार्लियामेंट के पास। सबसे पहली है legislative, next is executive function, financial, constituent, judicial, electoral and other. So one by one अब इन पावर्स को देखेंगे हम। सबसे पहली है लेजिस्लेटिव पावर्स एंड फंक्शंस। तो जो प्राइमरी फंक्शन है पार्लियामेंट का वो क्या है? लॉज को बनाना। किसके लिए? For the governance of the country, कि कंट्री की जो गवर्नेंस है वो ढंग से चलती रहे, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहे, तो उसके लिए पार्लियामेंट जो है वो लॉज बनाती है। It has exclusive power to make laws on the subject enumerated in union list और ऑन द रेजिड्यूरी सब्जेक्ट्स। जो पार्लियामेंट है वो कौन से कौन से सब्जेक्ट्स पे जो है वो लॉज बना सकती है? फर्स्ट इज यूनियन लिस्ट पे, सेकेंड इज रेजिड्यूरी सब्जेक्ट्स पे। सो कॉन्ग्रेंट लिस्ट के रिगार्ड में जो पार्लियामेंट है उसके पास ओवरराइडिंग पावर है। ओवरराइडिंग मतलब कि कॉन्ग्रेंट लिस्ट में अगर कोई सब्जेक्ट है, अगर उस पर स्टेट एंड सेंटर दोनों लॉज बनाते हैं तो जो पार्लियामेंट के द्वारा बनाया गया लॉ होगा उसको माना जाएगा, ना कि स्टेट लेजिस्लेचर के बनाए हुए लॉ को। To power to make laws on the state list in the following situation. और स्टेट लिस्ट में लॉज बनाने की पावर कौन सी कौन सी सिचुएशंस में है? First is when Rajya Sabha passes a resolution to that effect. अगर राज्यसभा जो है वो रेजोल्यूशन पास कर देती है कि ये जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट है स्टेट का उस पर जो लॉज है वो पार्लियामेंट बनाएगी, तो उस टाइम पे ये जो पावर है वो पार्लियामेंट के पास चली जाएगी। नेक्स्ट, जिस टाइम पे नेशनल इमरजेंसी हो। Next is when two or more states make a joint request to the parliament. अगर दो या फिर दो से ज़्यादा स्टेट्स खुद ये रिक्वेस्ट करती है पार्लियामेंट को कि आप हमारे इस सब्जेक्ट्स पे लॉ बनाइए, तो वो पार्लियामेंट वहाँ पे लॉज बना सकते हैं। Next, when necessary to give effect to international agreement, treaties and conventions. अगर कोई इंटरनेशनल ट्रीटी, एग्रीमेंट या फिर किसी कन्वेंशन को अफेक्ट में लाना है तो उस चीज़ के लिए भी जो पार्लियामेंट है वो लॉज बना सकता है। या फिर जिस टाइम पे स्टेट में प्रेसिडेंट रूल लगा हो तो उस टाइम पे भी जो पावर है स्टेट लिस्ट पे लॉज बनाने की वो पार्लियामेंट के पास चली जाएगी।
So ordinance of the president must be approved by the parliament within six week of re-assembly. कि जिस टाइम पे प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ है या फिर नेशनल इमरजेंसी है तो उस टाइम पे अगर ऑर्डिनेंस जारी किया है कोई प्रेसिडेंट ने तो उसको पार्लियामेंट के द्वारा विद इन सिक्स वीक उसको अप्रूव करवाना होगा। जिस टाइम पे वो जो रूल है वो हट जाएगा, यानी कि री असेंबली हो जाएगी, यानी कि लोकसभा जो है फिर से बन जाएगी। Next is executive power and functions. सबसे पहले हमने देखा कि लॉज बनाने की पावर, अब हम देखेंगे एग्जीक्यूटिव की पावर कि उसको इम्प्लीमेंट करने की। The executive is responsible to the parliament for its policies and act. जो एग्जीक्यूटिव जो है वो पार्लियामेंट को रिस्पॉन्सिबल होता है अपनी पॉलिसीज़ के लिए, वो जो भी पॉलिसीज़ इंप्लीमेंट करते हैं, वो जो भी एक्ट्स बनाते हैं। जो पार्लियामेंट है control the executive through question hours. जो पार्लियामेंट है वो कैसे कंट्रोल रखती है एग्जीक्यूटिव पे? क्वेश्चन आवर के थ्रू, कि जो भी उन्होंने इम्प्लीमेंटेशन की है लॉज की उनके बारे में क्वेश्चन पूछती है उनसे। जीरो आवर के through, half an hour discussion के थ्रू, शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन हो गई, कॉलिंग अटेंशन मोशन हो गया, या फिर नो कॉन्फिडेंस मोशन हो गया। नेक्स्ट is censure motion कोई या फिर कोई अदर डिस्कशन। जो पार्लियामेंट्री कमेटीज हैं also supervise the executive with the help of its committees, जो like committee on government assurance, subordinate legislation, petitions etcetera. यानी कि जो पार्लियामेंट्री कमेटीज हैं वो एग्जीक्यूटिव को कैसे सुपरवाइज करती हैं? अपनी कमेटीज़ के द्वारा, यानी कि वो कमेटीज़ बनाती हैं जो एग्जीक्यूटिव पे नज़र रखेंगी कि वो जो एग्जीक्यूटिव है वो ढंग से काम कर रहा है या फिर नहीं। कौन कौन सी कमेटीज़ होंगी? जैसे कि committee on the government assurance, subordinate legislation etcetera. Next is ministers are collectively responsible to the Lok Sabha in particular and parliament in general. जो मिनिस्टर्स हैं वो वैसे तो पार्लियामेंट को रिस्पॉन्सिबल हैं, बट पर्टिकुलर किसको रिस्पॉन्सिबल होंगे वो? लोकसभा को। The Council of Ministers can be removed from office by Lok Sabha by passing a no confidence motion. जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं उनको लोकसभा के द्वारा रिमूव किया जा सकता है, कैसे? नो कॉन्फिडेंस मोशन पास करके। और ये बात जो है हमने पहले भी काफ़ी सारी लेक्चर्स में इसको देखा है। नेक्स्ट आता है financial power and functions. So financial power में क्या आता है कि parliament approval is needed to, parliament का अप्रूवल कौन सी कौन सी चीज़ों में चाहिए होता है? जिस टाइम पे कोई टैक्स कलेक्ट करना हो या फिर कोई एक्सपेंडिचर इनकर करना हो। जो पार्लियामेंट फाइनेंशियल कमेटीज़ हैं scrutinise government spending and financial performance. वो जितना भी गवर्नमेंट के द्वारा स्पेंड किया जाता है पैसा, उनकी जितनी भी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस होती है उसको स्क्रूटनाइज करती हैं कौन? जो पार्लियामेंट की फाइनेंशियल कमेटीज़ होती हैं। Two stages of parliamentary control over the executive in financial matters. So दो तरीके से कंट्रोल होता है एग्जीक्यूटिव के फाइनेंशियल मैटर्स पे, किसके द्वारा? पार्लियामेंट के द्वारा। First is budgetary control, second is post budgetary control.
सो रूल ऑफ लैप्स क्या होता है? If a granted money is not spend by the end of the year the balance expire and return to the consolidated fund of India. कि कोई मनी जो उस फाइनेंशियल ईयर के लिए ग्रांट की गई थी उसको वहाँ पे स्पेंड नहीं किया गया, मान लीजिए कि पचास करोड़ ग्रांट किए गए थे तो उसमें सिर्फ चालीस करोड़ ही जो था वहाँ पे स्पेंड किया गया, तो जो बाकी का दस करोड़ बचेगा उसको वापस से कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में रिटर्न करना होगा। सो मार्च रश क्या होता है? मार्च रश मीन्स कि heavy expenditures toward the close of year due to the observance of this rule. कि क्या होगा कि जब जैसे कि मतलब वो फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होने को आएगा, मान लीजिए फेब मार्च में आके, तो उस टाइम पे वो क्या करेंगे, यहाँ पे जैसे लिखा है ना मार्च रश, जैसे मार्च में आके हमारा फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होता है ना थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो वही कि जैसे जैसे हमारा फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होने पे आएगा तो वो क्या करेंगे, जितना पैसा बचा होगा उसको जल्दी से जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करेंगे कि पहले तो खर्चा तो था वो अच्छे से नहीं किया, तो जितना बच रहा था उसको मार्च में ही ख़त्म करने की कोशिश करेंगे कि जितना हो सके इसको यहाँ पे ख़त्म कर दीजिए, सो that इसको रिटर्न ना करना पड़े कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में। So next is constituent power and functions. So parliament has the exclusive power to amend the constitution. जो पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर सकती है, बट जो बेसिक स्ट्रक्चर है कॉन्स्टिट्यूशन का वो अमेंड नहीं होना चाहिए, वो अफेक्ट नहीं होना चाहिए। तो कौन से कौन से मेथड से जो पार्लियामेंट है वो अमेंड कर सकती है? First is simple majority, next is special majority, third special majority plus consent of the half of all state legislature. So subject to the basic structure of constitution. जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि जो पार्लियामेंट है वो कॉन्स्टिट्यूशन को तो अमेंड कर सकती है बट उसके बेसिक स्ट्रक्चर को अमेंड नहीं कर सकती है। Next is judicial power and function. So judicial power and function में पार्लियामेंट के कौन सा रोल है? It can impeach the president for the violation of of the constitution. अगर जो प्रेसिडेंट है वो कॉन्स्टिट्यूशन को वायोलेट करते हैं तो वहाँ पे उनकी इम्पीचमेंट की जा सकती है। वो वाइस प्रेसिडेंट को भी उनके ऑफिस से रिमूव कर सकते हैं और वो रिकमेंड कर सकते हैं for the removal of the जज। कौन से जज? सुप्रीम कोर्ट के, हाई कोर्ट के, या फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को रिमूव करना हो, कंट्रोलर एंड ऑडिट जनरल को रिमूव करना हो, तो उसके लिए वो प्रेसिडेंट को रिकमेंड भी कर सकते हैं। It can punish its members and outsiders for breach of its privileges और इट्स कंटेम्प्ट। जो पार्लियामेंट है वो अपने मेंबर्स को या फिर कोई आउटसाइडर है उनको पनिश कर सकती है अगर वो उनके प्रिविलेजेस को ब्रीच करते हैं।
Next is electoral power and a function. So इसमें क्या है कि parliament participate in the election of president and elect the vice president. कि जो पार्लियामेंट है वो प्रेसिडेंट की इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करती है और वो वाइस प्रेसिडेंट को भी इलेक्ट करते हैं। जो Lok Sabha elect its speaker and deputy speaker while the Rajya Sabha elect its deputy chairman. कि जो लोकसभा के स्पीकर एंड डिप्टी स्पीकर है उनको कौन इलेक्ट करती है? लोकसभा। और राज्यसभा के को राज्यसभा के डिप्टी चेयरमैन को राज्यसभा करती है। Because जो चेयरमैन को क्यों नहीं करती राज्यसभा यहाँ पे? Because जो राज्यसभा के चेयरमैन होते हैं वो वाइस प्रेसिडेंट ही होते हैं। The Parliament is also authorized to make laws to regulate the elections to the office of President, Vice President, to both the House of Parliament and to both the House of State Legislature. कि यहाँ पे जो पार्लियामेंट है वो लॉज बना सकती है किसके लिए, किस ऑफिस ऑफ प्रेसिडेंट या फिर वाइस प्रेसिडेंट की इलेक्शंस को रेगुलेट करने के लिए, या फिर पार्लियामेंट की दोनों हाउसेस की इलेक्शंस हो या फिर स्टेट लेजिस्लेचर के दोनों हाउसेस की हो। नेक्स्ट कुछ और पावर्स है पार्लियामेंट के पास, कौन सी है? उसमें सबसे पहली है it serve as a highest deliberating body in the country. कि जो पार्लियामेंट है वो हाईएस्ट डेलिबरेटिंग बॉडी है हमारी कंट्री में। It discuss various issues of national and international significance. कि जितने भी इंटरनेशनल एंड नेशनल सिग्निफिकेंस के इश्यूज होते हैं उनको पार्लियामेंट डिस्कस कर सकती है। It approve all the three types of emergencies. कि जो तीन टाइप की इमरजेंसीज लगती हैं हमारे यहाँ पे, नेशनल, स्टेट एंड फाइनेंशियल, उनको भी ये अप्रूव कर सकती है, proclaimed by the president. Next is it can create और abolish the state legislature council. जो पार्लियामेंट है वो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल को अबॉलिश कर सकती है, बट किसकी रिकमेंडेशन पे? स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की रिकमेंडेशन की रिकमेंडेशन पे। जो स्टेट की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होगी उसकी रिकमेंडेशन पे जो पार्लियामेंट है वो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल को अबॉलिश कर सकती है। और क्या कर सकती है पार्लियामेंट? जो एरिया है उसको इंक्रीज या डिक्रीज कर सकती है, बाउंड्रीज को अल्टर कर सकती है, वो चाहे तो किसी स्टेट के नेम को भी चेंज कर सकती है। Next is it can regulate the organisation and jurisdiction of the Supreme Court and High Court and can establish a common high court for two or more states. Parliament क्या कर सकती है यहाँ पे? जो सुप्रीम कोर्ट की या फिर हाई कोर्ट की ऑर्गेनाइजेशन है या फिर जुरिस्डिक्शन है उसको रेगुलेट कर सकती है और दो या फिर दो से ज़्यादा स्टेट के लिए कॉमन हाई कोर्ट भी एस्टैब्लिश कर सकती है। Next is ineffectiveness of the parliamentary control.
सो, इसमें क्या कहा गया है कि the parliamentary control over the government and administration in India is more theoretical than practical. कि यहाँ पे जो पार्लियामेंट का कंट्रोल है गवर्नमेंट के ऊपर या फिर इंडिया की एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, वो थ्योरेटिकल ज़्यादा है बट प्रैक्टिकल में वो ऐसा नहीं है। कि in reality the control is not as effective as it ought to be. कि जो रियलिटी में जो कंट्रोल है पार्लियामेंट का गवर्नमेंट पे वो उतना इफेक्टिव नहीं है जितना होना चाहिए। सो, कौन से कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है इस चीज़ के लिए? फर्स्ट है कि parliament has neither time nor expertise to control the administration which has grown in volume as well as complexity. कि जो पार्लियामेंट है ना तो उसके पास इतना टाइम है और ना ही जो पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं वो उस चीज़ में एक्सपर्ट्स हैं कि वो एडमिनिस्ट्रेशन को कंट्रोल कर सके, because जो वहाँ के मेंबर्स होते हैं पार्लियामेंट के वो पॉलिटिकली तो बहुत अच्छे होते हैं बट टेक्निकली वो एक्सपर्ट नहीं होते हैं उस चीज़ में जिनके उनको मिनिस्टर्स बनाया जाता है या फिर जिनको उनको मेंबर्स बनाया जाता है। सिर्फ कुछ ही लोग होते हैं जिनको अपनी फील्ड की प्रॉपर जानकारी होती है। Parliament's financial control is hindered by the technical nature of the demand for grants. जो डिमांड फॉर ग्रांट्स का टेक्निकल नेचर है वो भी पार्लियामेंट के फाइनेंशियल कंट्रोल को अफेक्ट करता है, because जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो लेमैन है और उन, उसके कारण उनको ज़्यादा प्रॉपर नॉलेज नहीं होती है उस चीज़ की, because वो अपनी फील्ड में जो है वो एक्सपर्ट नहीं होते हैं, जिसके कारण ये चीज़ भी वहाँ पे उसको अफेक्ट करती है। The legislative leadership lies with the executive, और जो लेजिस्लेटिव है वो एग्जीक्यूटिव के साथ ही लाई करती है, because legislative के ही कुछ मेंबर्स एग्जीक्यूटिव में भी होते हैं। And it plays a significant role in formulating policies, और ये जो चीज़ है वो बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती है किसी पॉलिसीज को फॉर्मुलेट करने में। The very size of the parliament is too large and unmanageable to be effective, because अगर जो हमारी लोकसभा है उसके मेंबर्स को और हमारे राज्यसभा के मेंबर्स को एक साथ जोड़ लें तो जो पार्लियामेंट है उसका साइज़ काफ़ी इंक्रीज हो जाता है, 700 प्लस जो मेंबर्स चले जाते हैं, और ये जो चीज़ है वो अनमैनेजेबल है। The majority support enjoyed by the executive in the parliament reduce the possibility of effective criticism. कि यहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव है उसका मेजॉरिटी में होती है वो, यानी कि जो रूलिंग पार्टी होती है उसके ज़्यादा मेंबर अगर एग्जीक्यूटिव में हो, एग्जीक्यूटिव में उनकी मेजॉरिटी हो, तो उसके कारण क्या होता है कि जो क्रिटिसिज्म है वो उसकी पॉसिबिलिटी कम हो जाती है, because अगर एग्जीक्यूटिव में जो ओपोजिशन के मेंबर्स कम होंगे तो डेफिनेटली उसका क्रिटिसिज्म भी कम आएगा, और जो रूलिंग पार्टी होगी वो ईजिली अपने लॉज को, अपने जो भी पॉलिसीज होंगी उनको पास करवा सकती हैं। The financial committees like public account committee, वो क्या एग्जामिन करती है? पब्लिक एक्सपेंडिचर को after it has been incurred by the executive. कि ये जो पब्लिक अकाउंट कमेटीज है वो किस टाइम पे एक्सपेंडिचर को एग्जामिन करती है? जब वो खर्चा हो चुका होता है कि ये खर्चा सही था या फिर नहीं।
The growth of delegated legislation has reduced the role of parliament in making detailed laws. कि जो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की ग्रोथ हो रही है उसके कारण जो पार्लियामेंट का रोल है वो डिक्रीज हो रहा है लॉज बनाने में, and has increase the power of a bureaucracy, और जो ब्यूरोक्रेसी की पावर है वो इंक्रीज हो रही है। सो पार्लियामेंट्री कंट्रोल जो है वो स्पोरेडिक हो चुका है, मोस्टली जो है पॉलिटिकल नेचर का बन चुका है वो, यानी कि वो जो रूलिंग पार्टी है वो उसके अकॉर्डिंग ही जो पार्लियामेंट के uh, होता है उसका कंट्रोल चलता है। And lack of strong steady opposition in the parliament, कि जो पार्लियामेंट में अगर रूलिंग पार्टी की मेजोरिटी हो तो वहाँ पे जो ओपोजिशन की है उसका वो स्ट्रांग नहीं होती, जिसके कारण वो चीज़ भी पार्लियामेंट के बनाए हुए लॉज को अफेक्ट करती है। Next is position of a Rajya Sabha. So the constitutional position of the Rajya Sabha can be studied in a three angles. जो राज्यसभा की कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है उसको थ्री एंगल्स में स्टडी किया जा सकता है। First is where Rajya Sabha is equal to Lok Sabha, जहाँ पे जो राज्यसभा है वो लोकसभा के इक्वल है। सेकेंड is जहाँ पे राज्यसभा जो है वो लोकसभा के अनइक्वल है। And third is where Rajya Sabha को कुछ स्पेशल पावर्स दी गई हैं जो वो लोकसभा के साथ शेयर नहीं करती। तो सबसे पहली है इक्वल स्टेटस विद लोकसभा, कि जो लोकसभा के साथ राज्यसभा का इक्वल स्टेटस है वो कहाँ कहाँ पे है। फर्स्ट is अगर किसी ऑर्डिनरी बिल को इंट्रोड्यूस करना हो या फिर पास करना हो तो वो लोकसभा एंड राज्यसभा दोनों में होगा। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को इंट्रोड्यूस करना हो या पास करना हो। नेक्स्ट is अगर किसी फाइनेंशियल बिल को इंट्रोड्यूस या फिर पास करवाना हो। अगर प्रेसिडेंट की इलेक्शन हो या फिर उनकी इम्पीचमेंट हो, वाइस प्रेसिडेंट की इलेक्शन हो या फिर उनका रिमूवल हो। और however the Rajya Sabha alone can initiate the removal of a vice president, कि जो वाइस प्रेसिडेंट का रिमूवल है उनको राज्यसभा अकेले भी इनिशिएट कर सकती है। Making recommendations to the parliament for the removal of chief justice, अगर चीफ जस्टिस को रिमूव करना हो तो पार्लियामेंट को लोकसभा एंड राज्यसभा दोनों रिकमेंड कर सकती है। जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट को रिमूव करना हो, चीफ इलेक्शन कमिश्नर या फिर कैग को रिमूव करना हो। So approval of ordinance issued by the president, उसको अप्रूव करने में भी दोनों सभा के पास इक्वल जो है स्टेटस है। Approval of proclamation of all three types of emergencies, अगर तीनों इमरजेंसीज को अप्रूव करना हो तो वो भी तीन दोनों के पास इक्वल स्टेटस है। Next is selection of ministers, अगर मिनिस्टर्स को सिलेक्ट करना हो including prime ministers. Next is consideration of the report of constitutional bodies, जो कि finance commission, union public service commission या फिर कैग की रिपोर्ट हो, उनको ये दोनों हाउसेज ही कंसिडर करेंगे। Next is enlargement of the jurisdiction of supreme court, अगर सुप्रीम कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन को एनलार्ज करना हो या फिर UPSC की ज्यूरिसडिक्शन को एनलार्ज करना हो तो वो भी जो है उन इन दोनों हाउसेज के पास उसके लिए इक्वल स्टेटस होता है।
सो नेक्स्ट आता है unequal status with Lok Sabha. So कौन से कौन से मैटर्स है जहाँ पे राज्यसभा एंड लोकसभा के पास इक्वल पावर एंड स्टेटस नहीं होता? सबसे पहला है कि money bill can be introduce only in a Lok Sabha, कि जो मनी बिल है वो सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस होगा, उसको राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सकता। और जो राज्यसभा है वो मनी बिल को ना तो अमेंड कर सकती है ना ही रिजेक्ट कर सकती है। और राज्यसभा को विद इन फोर्टीन डेज वो बिल जो है वो लोकसभा को रिटर्न करना होगा, आइदर विद रिकमेंडेशन और विदाउट रिकमेंडेशन, कि चाहे वो रिकमेंड कर दे उस बिल को चाहे ना करे, और उस चीज़ का कोई भी इफेक्ट नहीं होगा उस बिल पे, तो लोकसभा जो है उसको तब भी पास कर देगी। Lok Sabha can either accept or reject all or any of the recommendation of the Rajya Sabha, कि जहाँ पे जो लोकसभा है वो राज्यसभा की रिकमेंडेशंस को एक्सेप्ट कर कर भी सकती है और रिजेक्ट भी कर सकती है। वो चाहे तो सारी रिकमेंडेशंस को रिजेक्ट कर दे या फिर उनमें से कुछ को रिजेक्ट या फिर एक्सेप्ट कर ले। Next is financial bill. A financial bill not containing the matters of Article 110. Article 110 में क्या आता है? मनी बिल, कि कोई भी ऐसा फाइनेंशियल बिल जो आर्टिकल 110 में नहीं आता also can be introduced only in the Lok Sabha, not in the Rajya Sabha. जो फाइनल पावर होगी to decide whether a particular bill is money bill or not, कि अगर किसी बिल को डिसाइड करना है कि ये पर्टिकुलर बिल मनी बिल है या फिर नहीं, तो वो पावर की किसके पास है? स्पीकर ऑफ द लोकसभा के पास। Next is speaker of Lok Sabha preside over the joint sitting of both the houses, कि अगर दोनों हाउसेस की जॉइंट सिटिंग होती है तो उसको भी कौन प्रिसाइड करेगा? लोकसभा के speaker. And Lok Sabha with greater numbers win the battle in a joining joint sitting. अगर जॉइंट सिटिंग में किसी मैटर को रखा जाता है तो वहाँ पे जो लोकसभा है वो उस चीज़ को जीत जाती है। क्यों? क्योंकि लोकसभा में राज्यसभा से ज़्यादा मेंबर्स हैं। And Rajya Sabha can only discuss the budget. जो राज्यसभा है वो सिर्फ बजट को डिस्कस कर सकती है, उस पर वोट नहीं कर सकती। A resolution for the discontinuance of the national emergency can be passed only by the Lok Sabha. कि अगर किसी नेशनल इमरजेंसी को डिसकंटिन्यू करना है तो उसके लिए भी रेजोल्यूशन जो है सिर्फ लोकसभा ही पास कर सकती है, राज्यसभा नहीं कर सकती। The Rajya Sabha can not remove the council of ministers. जो राज्यसभा है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को नहीं रिमूव कर सकती है नो कॉन्फिडेंस मोशन पास करके। ये जो पावर है वो भी सिर्फ लोकसभा के पास ही है। नेक्स्ट आती है कुछ स्पेशल पावर जो सिर्फ राज्यसभा के पास है, वो लोकसभा के पास नहीं है। सबसे पहली है कि it can authorise the parliament to make laws on subject enumerated in the state list. अगर स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट्स पे लॉज बनाने हो तो वो कौन? राज्यसभा ही ऑथोराइज करेगी पार्लियामेंट को। Next next is it can authorise the parliament to create new all India service. अगर न्यू ऑल इंडिया सर्विस को क्रिएट uh, करना हो तो वो भी ऑथोराइज uh, कौन करेगा? राज्यसभा करेगी पार्लियामेंट को। And it also can initiate a move for the removal of a vice president. अगर वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव करना होगा तो हो तो उसको भी ये इनिशिएट कर सकती है।
If a proclamation is issued by the president for imposing national emergency, अगर नेशनल इमरजेंसी को इम्पोज करने के लिए या फिर प्रेसिडेंट को रूल को इम्पोज करने के लिए या फिर फाइनेंशियल इमरजेंसी को इम्पोज करने के लिए प्रेसिडेंट के द्वारा कोई प्रोक्लामेशन इशू किया गया है at a time when the Lok Sabha has been dissolve, जिस टाइम पे लोकसभा डिसॉल्व हो चुकी थी, और the dissolution of the Lok Sabha takes place within the period allowed for its approval, या फिर जिस टाइम पे जो एमरजेंसी थी या फिर प्रेसिडेंट रूल था उसको अप्रूवल के लिए टाइम दिया गया था, उस टाइम पे जो लोकसभा वो रिजॉल्व हो जाए, then the proclamation can remain effective. तो जो प्रोक्लामेशन होगा वो तब तक इफेक्टिव रहेगा जब even if it is approved by the Rajya Sabha alone, कि अगर राज्यसभा सिर्फ सिर्फ अकेले ही उसको अप्रूव कर दे तो वो प्रोक्लामेशन जो है वो इफेक्टिव रहेगा, बट अगर राज्यसभा भी उसको अप्रूव ना करे तो वो जो प्रोक्लामेशन होगा वो इनइफेक्टिव हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा आज का लेक्चर कंप्लीट होता है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, और नेक्स्ट लेक्चर में हम पार्लियामेंट को ही कंप्लीट करेंगे। Thank you.